Hello dear students, welcome to Unacademy, India's largest online platform. और बच्चों, मैं Manju Kumar आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं अपने इस अद्भुत सेशन में, mission collector target 2021 history quick revision. बच्चों, जो हमने पढ़ा है आज हम उसका क्विक रिवीजन करने जा रहे हैं। जो हमने पढ़ा है Mission Collector के तहत, उसका हम आज क्या करने जा रहे हैं, क्विक रिवीजन करने जा रहे हैं। जल्दी जल्दी से आइए और जल्दी जल्दी से जुड़ते जाइए, जुड़ते जाइए। हम और आप मिलकर बच्चों ये सेशन जो है शुरू करेंगे और इसे आगे बढ़ाएंगे। सामने लाल किले का फोटो बच्चों आपको दिख रहा है, ये दिल्ली का लाल किला है और कला और कला का बच्चों अद्भुत नज़ारा है, ये अद्भुत जो है रहा है। चलिए बच्चों जल्दी जल्दी से चलिए बच्चों थोड़ी थोड़ी सी बातें कर लेते हैं जब तक कोई आता है। सीमा बालियान आई है, गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग सीमा, कैसे हो आप बेटा? और बच्चों I am Manju Kumar, mentor and coach for CSC. आठ साल का एक्सपीरियंस है मुझे history और आर्ट एंड कल्चर में। यूजीसी नेट में क्वालिफाइड हूँ, एक्सपर्ट हूँ मैं एग्जाम प्लानिंग और स्ट्रेटजी में। पचास हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स को बच्चों मैंने टीच किया है और ये संख्या लगातार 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 बढ़ती ही जा रही है बच्चों। चलिए, और बच्चों Telegram channel Unacademy UP exam आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। ये Telegram Channel ज्वाइन करना आप लोगों के लिए बेहद अनिवार्य है क्योंकि इसके बहुत सारे लाभ आपको प्राप्त हो जाएंगे। जैसे कि पहला लाभ आपको ये प्राप्त होगा बच्चों कि यहाँ पर स्पेशल क्लासेस के नोटिफिकेशंस जो है आपको मिल जाएंगे। दूसरा लाभ मेरे प्यारे बच्चों आपको ये होगा कि दूसरा लाभ आपको ये होगा कि यहाँ पर बच्चों एग्जाम के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे। और तीसरा होगा बच्चों कि आप लोगों को पीडीएफ भी यहां से मिल जाएंगे। चलिए जल्दी जल्दी से Unacademy UP exam channel join कीजिए बच्चों। नेहा पांडे आई है, गुड इवनिंग बेटा। मिस्टर सोन आ गए हैं, गुड इवनिंग मिस्टर सोन बेटा, गुड इवनिंग। चलिए बच्चों जल्दी जल्दी से आइए, आइए, आते जाइए आप लोग। और बच्चों Unacademy का Subscription हम क्यों ले ले, यहाँ पर लाइव क्लासेज बच्चों लगातार मिलती है, जल्दी आप ले लीजिए। लाइव क्लासेज तो लगातार मिलती ही है, साथ ही साथ बच्चों क्या मिलता है, साथ ही साथ आपको मिलता है टेस्ट सीरीज, क्विजेज बच्चों, ये सब चीज़ें आपको मिलती है और विद पीडीएफ कंटेंट आपको प्राप्त होता है यहाँ पर। जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर ले बच्चों आप लोग और जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर कर दे आप लोग। सभी सेशन को लाइक और शेयर कर दे जो बच्चे पहुंच रहे हैं। Unacademy Learning App download कर लीजिए प्ले स्टोर से। कैसे आप Subscription लेंगे बच्चों, Unacademy Learning App download कर लीजिए, उसको इंस्टॉल कर लीजिए और उसको इंस्टॉल करने के बच-, बाद बच्चों आप लोग जो है लॉगिन कीजिए प्लस पर क्लिक करके और मैनेज गोल में जा करके UPPSC में जाइए और psc में जाने के बाद बच्चों आपके सामने बहुत सारे ऑफर्स आएंगे और यहाँ पर गेट Subscription का ऑफर आएगा बच्चों। इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे बच्चों तो आपके सामने बहुत सारे ऑफर आएंगे, one month, three month, six month, twelve month, twenty four months, बहुत सारे ऑफर्स आएंगे। और इन ऑफर्स में से आप बच्चों MANJU10 मेरा जो है रेफरल कोड यूज करेंगे किसी भी ऑफर को लेने के लिए बच्चों। वैसे बच्चों मैं आपको कहना चाहूँगा कि एक साल का कोर्स आपको सात हज़ार रुपये में केवल मिल जाएगा और दस परसेंट का डिस्काउंट यदि आप लेंगे बच्चों तो आपको और भी कम में मिलेगा, यानी कि ये मात्र आपको कितने में मिलेगा बच्चों, तिरसठ सौ रुपये में मिल जाएगा। और चौरासी सौ रुपये का दो साल का है बच्चों, और ये मात्र आपको पिचहत्तर सौ साठ रुपये में मिलेगा। साढ़े तीन सौ रुपये पर मंथ बच्चों आपको ये पड़ेगा, साढ़े तीन सौ रुपये पर मंथ बच्चों। आप इसको जरूर लीजिए बच्चों। Neha Pandey good evening, mister Son good evening बेटा। और कुलविंदर कौर आई है, गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग कुलविंदर। चलिए जल्दी जल्दी से तो बच्चों use my referral code MANJU10 and get ten percent off. मेरा रेफरल कोड MANJU10 यूज कीजिए और दस प्रतिशत का सीधा सीधा ऑफ आपको मिल जाएगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं बच्चों और हम लोग अपनी क्विज स्टार्ट करते हैं और क्विज के आधार पर चीज़ों को समझते हैं बच्चों एक एक करके। चलिए, और ये डेली क्लास शेड्यूल भी बच्चों आप जान लीजिए। मॉडर्न history चार बजे यूट्यूब पर Mission Collector के तहत, मेडिवल history छः बजे प्लस पर और प्लस के तहत, history आठ बजे यूट्यूब पर बच्चों, history क्विजेज दस बजे स्पेशल पर, और बच्चों साथ ही साथ quick revision of history MCQs बच्चों। और ये quick revision of history MCQs जो है आज का हमारा सेशन है। और पहला क्वेश्चन हम सामने रख रहे हैं आपके, जो हमने सप्ताह भर में पढ़ाया है वो हम दो दिन में क्विजेज के माध्यम से जो पिछले उसमें किए हैं बच्चों वो क्विक रिवीजन करेंगे हम इसमें। चलिए जल्दी से पहला क्वेश्चन, जहांगीर ने थॉमस रो को कहाँ मिलने का अवसर दिया? जो हमने मेडिवल history कंप्लीट करवाई है बच्चों उससे संबंधित ये प्रश्न है। Thomas Roe was received in audience by Jahangir at, Jahangir ने थॉमस रो को कहाँ मिलने का अवसर प्रदान किया था? सुषमा सिंह आ गई है, गुड इवनिंग सुषमा बेटा, गुड इवनिंग। जल्दी जल्दी से बच्चों लाइक और शेयर ठोक दीजिए आप। जहांगीर ने थॉमस रो को बच्चों, मनोज शर्मा आए हैं, गुड इवनिंग बेटा। आगरा में, अजमेर में, दिल्ली में, फतेहपुर सीकरी में कहां पर मिलने का अवसर दिया था मेरे प्यारे बाल को? जल्दी से उसका उत्तर दे दीजिए और जल्दी जल्दी से उत्तर देते जाइए।
जहांगीर ने थॉमस रो को कहां मिलने का अवसर दिया था? आगरा, अजमेर, दिल्ली, फतेहपुर सीकरी। आगरा, अजमेर, दिल्ली, फतेहपुर सीकरी। सुहानी रंजन अजमेर में, आर्यन राज आगरा में, दीपक शर्मा का सी उत्तर है। बच्चों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आर्यन राज बेटा स्वागत है और सुहानी रंजन बेटा स्वागत है। और जल्दी जल्दी से बच्चों लाइक और शेयर भी करते रहिए, मैंने जैसा कि कहा। बच्चों अजमेर में दिया था और यहाँ पर दीपक बेटा थोड़ा सा गड़बड़ हो गया आपका, दीपक शर्मा भी आ गए हैं। दीपक बेटा स्वागत है आपका। और चलिए अजमेर में बच्चों जहांगीर ने मिलने का मौका दिया था किसे? किसे? थॉमस रो को। चलिए अगला क्वेश्चन। और बच्चों थॉमस रो के आने का समय हम बता तो दें, लेकिन आगे का क्वेश्चन इसी से संबंध होगी। और बिल्कुल सही दीपक, प्रणाम बेटा प्रणाम। और जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते, हासिल उन्हें होती है सफलता जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। वेरी गुड, mission collector 2021, बहुत बहुत आभार मोटिवेशनल बातों के लिए दीपक का। चलिए बच्चों, दीपक काफी जो है उत्साह से भरा हुआ बच्चा। जसवंत और दसवान प्रसिद्ध चित्रकार मुगल सम्राट के दरबारी थे। देखिए बच्चों यहां पर समझिए, अजमेर में सुहानी रंजन ने उत्तर दिया है, बिल्कुल ठीक है बेटा सुहानी, अजमेर ठीक है। दस जसवंत और दसावन बच्चों किसके प्रसिद्ध चित्रकार थे या किसके दरबारी थे? चलिए, अकबर के, जहांगीर के, शाहजहां के या फिर औरंगजेब के। गुड इवनिंग बेटा सुहानी, गुड इवनिंग। चलिए बच्चों बहुत खूब। और मनोज शर्मा का उत्तर सबसे पहले यहां पर आया है। और बच्चों बस मनोज शर्मा का उत्तर बच्चों आया है अभी तक, दीपक शर्मा का भी आ गया है। B B very good, B उत्तर दीपक शर्मा का आया है, मनोज शर्मा का आया है ए। दसवंत, जसवंत और दसवान बच्चों प्रसिद्ध चित्रकार किसके थे? चलिए आर्यन राज ने अकबर बताया है उत्तर, आर्यन राज और मनोज शर्मा। नेहा पांडे ने भी बी बताया है, जहांगीर। अभी दो खेमे में बट चुके हैं सारे लोग। और सुषमा देखते हैं क्या उत्तर देती है। सुषमा बेटा कहाँ हो, उत्तर दो आप भी। नेहा पांडे ने बी दिया है और बहुत शानदार बच्चों ये प्रश्नों की श्रृंखला है, बहुत जानदार है ये प्रश्नों की श्रृंखला। चलिए तो नेहा पांडे का बी है। और बच्चों हम बता देते हैं यहाँ पर आपका दो दो के खेमे में आप लोग बट गए हो, लेकिन अकबर एक बिल्कुल सही उत्तर है, A is the right answer. Deepak बेटा अकबर के काल में ही थे बेटा, ये अकबर ही सही उत्तर होगा दीपक बेटा। और नेहा बेटा अकबर सही होगा, जहांगीर के काल में नहीं थे जसवंत और दसवान बेटा, ठीक है। चलिए अगला कोई क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। एक डच पर्यटक, एक डच पर्यटक जिसने जहांगीर के शासनकाल का मूल्यवान विवरण दिया है वह था। चलिए जल्दी जल्दी से बच्चों, एक, कोई नहीं बेटा, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, जहांगीर नहीं था बेटा। सुहानी, सुहानी का उत्तर लेट आया है और कोई नहीं दीपक बेटा, ये तो हो जाता है। एक डच पर्यटक जिसने जहांगीर के शासनकाल का मूल्यवान विवरण दिया है, Francisco Pelsaert, Hawkins, Niccolo Manucci, Peter Mundy. कोई बात नहीं, सीखना है, सारे प्रश्न याद करने हैं। नेहा बिल्कुल बेटा, चलिए जल्दी से सारे प्रश्न याद करने हैं, ये आज हमें सीखना है। उत्तर दीजिए। एक डच पर्यटक बच्चों जिसने जहांगीर के शासनकाल का मूल्यवान विवरण दिया था। अच्छा बच्चों, जहांगीर की विशेषता हम बताते हैं आपको। जहांगीर के काल में मुगल चित्रकला चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई, चोटी पर पहुंच गई। कहते हैं जहांगीर ने बच्चों कुछ और किया था, किया हो या ना किया हो, लेकिन बच्चों उन्होंने चित्रकला को बहुत ऊंचे पायदान पर पहुंचाया। कहते हैं वो खुद इतने बड़े चित्रकार थे कि, कहते हैं बच्चों खुद वो इतने बड़े चित्रकार थे कि कोई चित्र बना दे, कोई भी चित्रकर बना, चित्र बना दे बच्चों, जहांगीर झट से पहचान लेते थे ये चित्र किसने बनाया होगा, झट से पहचान लेते थे बच्चों ये चित्र किसने बनाया होगा। चलिए, एक डच पर्यटक जिसने जहांगीर के शासनकाल का मूल्यवान विवरण दिया है, थोड़ा थोड़ा हम आज आपको बताते भी रहेंगे बच्चों कि क्या स्थिति है क्वेश्चंस की, ताकि चीजें याद रहे। और दीपक शर्मा का ये आया, मनोज शर्मा का ये आया, विधु शर्मा का ये आया, वेरी गुड, सही बिल्कुल। फ्रांसिस्को पेल्सर्ट बच्चों डच पर्यटक थे। आर्यन बेटा ये डच पर्यटक थे, हॉकिंस नहीं हो सकता क्योंकि डो हॉकिंस तो बच्चों इंग्लिश थे। हॉकिंस कौन थे? इंग्लिश थे बेटा, लेकिन इंग्लिश नहीं पूछा है हमने। क्या पूछा है बेटा? हमने पूछा है डच, और डच कौन थे? फ्रांसिस्को पेल्सर्ट थे बच्चों। सुहानी रंजन का सी दिया है उत्तर। सुहानी बेटा Francisco Pelsaert is the right answer होगा। सुषमा का ए आया है, दीपक का ए आया है, मनोज का ए आया है और विधु का ए आया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर बच्चों बिना विलंब के ये रहा, किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? औरंगजेब, जहांगीर, हुमायूं, बाबर, किसका मकबरा मेरे प्यारे बालकों भारत में नहीं है? यहां पर आपको सोच समझ करके उत्तर देना पड़ेगा और इस उत्तर को जो देगा इसका मतलब वो बहुत सोच समझकर और काफी गहराई से बच्चों बातों को उसने पढ़ा है। चलिए, औरंगजेब, जहांगीर, हुमायूं और बाबर में प्रीति पाल आई है। गुड इवनिंग बेटा प्रीति, गुड इवनिंग, स्वागत है बेटा आपका। चलिए बच्चों, और जल्दी जल्दी से जो भी बच्चा आता जा रहा है बच्चों लाइक और शेयर ठोकते रहिए, रुकना नहीं चाहिए। बी उत्तर आ गया है मनोज शर्मा का, सुहानी रंजन का, विधु शर्मा का, दीपक शर्मा का। वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड, बहुत खूब बहुत खूब।
और बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हो तुम लोग। जहांगीर, बिल्कुल जहांगीर का मकबरा है मेरे प्यारे बच्चों लाहौर में। और मिस्टर सोन का भी आया है उत्तर। सोन कहाँ चले गए थे बेटा? Lahore is the right answer. Lahore बिल्कुल ठीक उत्तर है बच्चों, लाहौर बिल्कुल ठीक उत्तर है। तो Lahore is the right answer, B is the right answer मेरे प्यारे बालकों। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आएगा। जहांगीर है बेटा, बिल्कुल लाहौर में मकबरा था। और कहते हैं लाहौर में जन्म, लाहौर में मृत्यु और लाहौर में मकबरा जहांगीर का बच्चों। जहांगीर के साथ साथ नूरजहां का मकबरा भी बच्चों कहाँ? लाहौर में। और बच्चों जहांगीर की महिला मित्र अनारकली, छोड़ छाड़ के सलीम की गली, अनारकली डिस्को चली, आपने सुना ही होगा। अनारकली का मकबरा भी लाहौर में ही है। ये बड़ी अजब बात है। चलिए, नेटवर्क प्रॉब्लम हो रही है मिस्टर सोन को, कोई नहीं बेटा, हिम्मत नहीं हारते। चलिए, सम्राट जहांगीर को कहाँ दफन किया गया? Where was emperor Jahangir buried? Options आपके सामने ये रहे, आगरा में, दिल्ली में, लाहौर में, श्रीनगर में। सम्राट जहांगीर को कहाँ दफन किया गया बच्चों? और उत्तर हमने दे चुके थे तुम लोगों को, अब तो बस तुम्हें फॉर्मेलिटी करनी बच्चों शेष है। जल्दी से कर दो फॉर्मेलिटीज बच्चों पूरी। और आर्यन राज बाबर का मकबरा कहाँ है? काबुल में है बेटा। लेकिन ध्यान दीजिए, इसमें थोड़ी सी बात है, आर्यन राज ने बिल्कुल सही बात पूछी है और ये हम थोड़ा सा क्लियर करेंगे। विधु शर्मा का सी आया है यहाँ पे अभी। आर्यन बेटा, इस उत्तर के बाद हम चौथे प्रश्न पर जाकर के बाबर के मकबरे को आपको क्लियर करेंगे पहले, और तब हम आगे जाएंगे बच्चों। चलिए, विधु शर्मा का सी है, स्वानी रंजन का लाहौर आ गया है, मनोज शर्मा का सी आ गया है, सुषमा का सी आ गया, मिस्टर सोन का सी आ गया। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत शानदार, बहुत शानदार। प्रीतिपाल बच्चों लाहौर है, वेरी गुड बेटा, very good Preeti, very good. Lahore में है प्रीतिपाल का। दीपक शर्मा, अरे छोड़ छाड़ के सलीम की गली अनारकली डिस्को चली, बिल्कुल बेटा बिल्कुल। और Lahore is the right answer, Lahore बिल्कुल सही उत्तर है बच्चों, वहीं पर दफनाया गया तभी तो मकबरा बनेगा। कुलविंदर का भी सी आ गया। अब चलो थोड़ी सी आर्यन राज की बात को समझ लेते हैं बच्चों एक बार। आर्यन राज ने पूछा है कि बाबर का मकबरा, देखिए बच्चों औरंगजेब का मकबरा है और महाराष्ट्र में औरंगाबाद में बच्चों, यहाँ पे थोड़ा सा समझना पड़ेगा बच्चों आपको, औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। जहांगीर का मकबरा है बच्चों लाहौर में, जहांगीर का मकबरा लाहौर में। और मेरे प्यारे बच्चों लाहौर का मकबरा है, हुमायूं का मकबरा है दिल्ली में बच्चों। और बच्चों बाबर का मकबरा है काबुल में, लेकिन बाबर को प्रारंभ में दफनाया गया था आगरा के आराम बाग में मेरे प्यारे बच्चों, लेकिन बाद में उनको निकाल करके काबुल ले जाया गया और काबुल में उनको दफनाया दफनाया गया मेरे प्यारे बच्चों। तो किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है, यदि इस पर बात करनी हो तो बच्चों Babur is the right answer, Babur बिल्कुल सही उत्तर होगा मेरे प्यारे बालको। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर बच्चों तुरंत रखेंगे बिना विलंब के, ये रख दिया।
और ये रख दिया बच्चों, और ये रख दिया, सॉरी। मुगल चित्रकला किसके राज्य में अपने काल में अपने प्रकाश पर, चरमोत्कर्ष पर, रीच्ड इट्स जेनिथ। जेनिथ का मतलब होता है चरमोत्कर्ष बच्चों, अर्थात पीक बच्चों, अर्थात चोटी बच्चों, अर्थात चरमोत्कर्ष बच्चों। इसके काल में मुगल चित्रकला चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई थी। चलिए, लाहौल ये विलुमकत विलुकमत। <laughs> चलिए बच्चों चलिए, जहांगीर सुहानी रंजन ने जहांगीर उत्तर दिया है। किसके काल में? सुषमा सिंह ने सी दिया है, सुहानी रंजन ने सी दिया है, दीपक शर्मा ने सी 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 दिया है, कुलविंदर कौर ने सी दिया है, बहुत बढ़िया भाई विधु शर्मा ने सी दिया है। सारे बच्चे अद्भुत उत्तर दे रहे हैं बच्चों। जहांगीर ने भी, और सॉरी मनोज शर्मा ने सी दिया है, आर्यन राज ने भी जहांगीर बताया। आर्यन बेटा ये क्लियर हो गया है पॉइंट तुम्हें जो हमने बाबर वाली बात बताई, क्लियर हो गया ना बेटा? चलिए, दीपक शर्मा का जहांगीर है, प्रीतिपाल शाहजहां है। प्रीतिपाल बेटा शाहजहां नहीं है चित्रकला, जहांगीर है बेटा। आप लेट आए, हमने उसी से पहले बताया था थोड़े ही। जहांगीर के काल में मुगल चित्रकला चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई थी और यह है सी उत्तर, और सी उत्तर ही बिल्कुल सही है। और अगला क्वेश्चन बच्चों आपकी स्क्रीन पर हम रखेंगे। कहते हैं बच्चों मैंने क्या बताया था, जहांगीर के सामने आप किसी का बनाया हुआ भी चित्र ले आओ बच्चों, किसी का बनाया हुआ चित्र आप ले आओ, जहांगीर एक नजर देखकर बता देते थे एक चित्र किसने बनाया होगा। बात समझ रहे हो? एक नजर, इतना पारखी था बच्चों जहांगीर। जहांगीर आंसर कैसे दे सकता है? जहांगीर आंसर मतलब समझे नहीं। अच्छा हमने बोल दिया क्या जहांगीर ने उत्तर दिया है? निम्नलिखित चित्रकारों में से किसे जहांगीर ने के द्वारा, जहांगीर ने द्वारा नहीं, जहांगीर के द्वारा नाजिर नादिर उल जमा की पदवी दी थी बच्चों, नादिर उल जमा की पदवी दी थी। अबुल हसन फर्रुख बेग बिशन दास अगा राजा। जल्दी बताइए उत्तर। बहुत शानदार है बच्चों आपका प्रदर्शन, और जल्दी जल्दी से बच्चों लाइक कर दीजिए एक बार, फोन सारे बच्चे चेक कर ले, और जिस जिसने लाइक नहीं किया जल्दी जल्दी से लाइक ठोक दे। चलिए, निम्नलिखित चित्रकारों में से किसे जहांगीर ने के द्वारा नादिर उल जमा और नादिर उल अस्र बच्चों ये दो उपाधियां दी थी जहांगीर ने। विधु शर्मा का ये उत्तर आ भी गया है, और बच्चों फर्रुख बेग बिशन दास ये तीन उत्तर है, मनोज शर्मा का इसी बीच ये उत्तर आया है, दीपक शर्मा का इसी बीच ये उत्तर आया है, सुषमा सिंह का ये उत्तर आया है, और मिस्टर सोन यदि किसी को अलग अलग चित्रकारी चित्रकारों ने बनाया हो तब भी बिल्कुल बेटा, हाँ तब भी तब भी बेटा मिस्टर सोन ए बिल्कुल सही उत्तर है और दीपक शर्मा ये है। चलिए बच्चों, ये रहा अबुल हसन जिसे उपाधि दी थी नाजिर उल जमा की। और मेरे प्यारे बच्चों, ये उपाधियां कई बार प्रश्न में पूछी जा चुकी है पेपर में। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर रखेंगे भाई बिना विलंब के। और ये रहा बच्चों जहांगीर कालीन। देखिए बच्चों, ये बहुत अच्छा उत्तर है, ये बहुत अच्छा प्रश्न है। ये दो प्रश्न लगातार पूछे जाते हैं, मैं अभी बता चुका हूं आपको, दोनों क्वेश्चन लगातार पूछे जा चुके हैं। Who one of the following painters of Jahangir reign was conferred the title of Nadir ul Usr? बच्चों, जहांगीर कालीन निम्नलिखित में से किस एक चित्रकार को नादिर उल उसर की उपाधि प्रदान की गई? दौलत, बिसंदार, मनोहर, मंसूर। और ये रहा आपके सामने बच्चों पॉल, सॉरी उत्तर दीजिए, उत्तर दीजिए, पॉल नहीं आएगा बच्चों यहाँ, उत्तर दीजिए, उत्तर दीजिए, पॉल नहीं आएगा। सुषमा सिंह का उत्तर आ भी गया है, डी दिया है। और विधु शर्मा का डी, मनोज शर्मा का डी, सुहानी रंजन का डी, दीपक शर्मा का मंसूर और मिस्टर सोन का डी, मिस्टर सोन का डी। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत शानदार, बहुत शानदार। चलिए बच्चों जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते रहिए इस सेशन को बच्चों। आर्यन का मंसूर बताया हम, आर्यन ने, वेरी गुड, और दीपक ने भी बताया है। और मंसूर सही उत्तर है, D is the right answer बच्चों, डी बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, तो ये नादिर उल जमा की उपाधि अबुल हसन, नादिर उल उसर की उपाधि बच्चों किसे? मंसूर को। यहां तक क्लियर हुई बात? यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है, समझ में आ रहा है? चलिए तो फिर अगला क्वेश्चन समझिए इसी बीच में बच्चों आप। और ये रहा अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित मुगल बादशाहों में से किसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी थी? Which of the following Mughal emperor wrote his autobiography in Persian? बच्चों किसने अपनी आत्मकथा फारसी भाषा में लिखी थी? ये क्वेश्चंस आपके ऐसे वैसे क्वेश्चन नहीं है बच्चों, जो आपको पढ़ा है यूट्यूब पर पिछले दिनों, उसी से संबंधित प्रश्न है। हमने बच्चों मुगल काल को पूरा करवाया था, डिक्लाइन ऑफ मुगल को पूरा करवाया था, आपको सारी चीजें बताई थी बच्चों। और उसके बाद हमने पंजाब स्टार्ट किया है शाम की क्लासेज में। चलिए दीपक शर्मा का उत्तर आ चुका है, ये फारसी भाषा में किसने लिखा था? और मिस्टर सोन का भी ये आया है। तुम लोगों की पिटाई कुटाई होने वाली है लगता है। चलिए जल्दी से उत्तर ठीक दो। दीपक एक बार विचार करो। दीप विधु का सी आया है, आर्यन राज का बाबर आया है, मनोज शर्मा का सी आया है। पिटाई तो बनती है, पिटाई बनती है और वो भी ऑनलाइन। सुषमा का सी आया है, सुषमा का भी सी आ गया है। जल्दी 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 उत्तर और उत्तर आ जाए और उत्तर। प्रीतिपाल का सी आया है, दीपक का सी आया है, ठीक है दीपक बेटा, okay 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 okay. चलिए भाई, भेद बस सिर्फ इतना था, सी बिल्कुल ठीक उत्तर है, जहांगीर बिल्कुल ठीक उत्तर है। मिस्टर सोन बेटा छोटी सी गड़बड़ कर दी और कंफ्यूज हो गए मिस्टर सोन, मैं जानता हूं, मैं बताता हूं बेटा। एक तो बाबरनामा लिखी गई बच्चों, बाबरनामा किसने किसमें लिखी गई भाई ये बताइए आप, बाबरनामा किसमें लिखी गई? बाबरनामा लिखी गई बच्चों तुर्किश लैंग्वेज में। किसमें लिखी गई बच्चों? तुर्किश लैंग्वेज में बाबरनामा बच्चों लिखी गई, यानी कि तुर्की भाषा में बाबरनामा लिखी गई। एक तो ये पॉइंट है बच्चों, ठीक है, यहां तक बताइए कोई दिक्कत तो नहीं है। दूसरा बच्चों, दूसरा भी समझना पड़ेगा, निम्नलिखित मुगल बादशाहों में से किसने अपनी आत्मकथा फारसी भाषा में लिखी थी? अब तुर्की भाषा का फारसी भाषा में अनुवाद करवाया गया था बच्चों बाबर के द्वारा, अब्दुल रहीम खाने खाना के द्वारा, बाबर सॉरी अकबर के द्वारा अब्दुल रहीम खाना खाना से। तो बच्चों ये मूल रूप से बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी तुर्किश लैंग्वेज में थी, न कि पर्शियन में, पर्शियन में नहीं थी। लेकिन बच्चों यदि बात करें हम तुजुक ए जहांगीरी की, तुजुक ए जहांगीरी, तो तुजुक ए जहांगीरी नामक पुस्तक जो आत्मकथा है किसकी? जहांगीर की, वो मेरे प्यारे बच्चों पर्शियन में लिखी गई थी, यानी फारसी भाषा में लिखी गई थी। अगला क्वेश्चन, चलिए जल्दी से। Of the following who had rebelled against the Mughal emperor Jahangir, Jahangir के खिलाफ विद्रोह किस किसने किया था? जहांगीर के खिलाफ, दीपक कह रहे हैं भेदभाव में विश्वास नहीं करते, ठीक है बेटा। <laughs> चलिए जल्दी से, of the following who had, या इन द फॉलोइंग बच्चों, who had rebelled against the Mughal emperor Jahangir, Jahangir के खिलाफ किस किस ने विद्रोह किया था? बात यह है, मुद्दा यह है। चलिए जल्दी से। ओहो, विधु शर्मा का उत्तर आ भी गया, two three and four D. ओहो, टू थ्री एंड फोर। चलिए बच्चों, टू थ्री फोर दीपक शर्मा का भी आया है, मनोज शर्मा का डी आया है, स्वानी रंजन का डी आया है, विधु शर्मा का डी आया है, दीपक शर्मा का टू थ्री फोर आया है, नीतीश कुमार का डी आया है। नीतीश बेटा जब भी आप आए हो आपका बहुत बहुत स्वागत है। और मिस्टर सोन का डी आया है, बहुत खूब बहुत खूब बच्चों, और डी बिल्कुल ठीक उत्तर है भाई। देखो किसने किस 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 किसने किस किसने विद्रोह किया है जहांगीर के खिलाफ। नंबर एक पर बच्चों खुर्रम ने किया, पहले तो खुसरो शाह ने किया।
खुसरो शाह बच्चों, जहांगीर का बेटा था बच्चों ये खुसरो शाह, और इसे अकबर ने गद्दी देने की बातें कही थी। टू थ्री फोर, ठीक है। और मिस्टर सोन की बहुत मोटी ताजी सी हंसी। <laughs> और खुसरो शाह के अलावा बच्चों खुर्रम ने भी विद्रोह किया बच्चों, खुर्रम यानी कि शाहजहां ने भी विद्रोह किया। और बच्चों एक विद्रोह किया महावत खान ने। महावत खां के विद्रोह से तो बड़ी मुश्किल से बचाया बच्चों, महावत खां के विद्रोह से जहांगीर को नूरजहां ने गिरफ्तार कर लिया था बच्चों। महावत खान ने जहांगीर को, नूरजहां ने चालाकी से ये काम कर दिखाया बच्चों। चलिए तो बच्चों वन खुसरो, खुर्रम और Mahabat Khan is the right answer. Yuvraj Yadav आए हैं, बहुत बहुत स्वागत बेटा आपका युवराज यादव। चलिए तो यहाँ पर टू एंड थ्री एंड फोर बिल्कुल सही उत्तर है। और ये रहा बच्चों अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। Khusro was the son of which Mughal emperor? Khusro किस मुगल शाह, मुगल बादशाह का बेटा था बच्चों? यहाँ पर थोड़ा सा समझना पड़ेगा भाई, देखो बातों को थोड़ा सा समझना पड़ेगा यहाँ पे बातों को। तुम लोग यहाँ पर बिल्कुल एकदम ये नहीं कह सकते कि हमसे आता नहीं है, और थोड़ा सा सेंस लगाओ, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ। हमने जहांगीर के वंश को पूरे तरीके से आप लोगों को यूट्यूब पे बताया था, जहांगीर का वंश क्लियर हो जाना चाहिए था आप लोगों को। वन टू का फोर, फोर टू का वन। ओके बेटा दीपक। <laughs> युवराज यादव बच्चों भी आए हैं, स्वागत है। नीतीश कुमार का भी आया, विदु का भी आया है। खुसरो किस मुगल शासक का पुत्र था? सुषमा सिंह का भी आया है इसी बीच में बच्चों, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और मनोज शर्मा का भी आ गया है बच्चों इसी बीच में। ओके, मिस्टर सोन का भी आया है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और बच्चों खुसरो किस मुगल बादशाह का पुत्र था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, बहादुर शाह प्रथम। जल्दी बताइए और लाइक और शेयर ठोकते रहिए बच्चों, जल्दी जल्दी से, जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर ठोकते रहिए, कमी नहीं होनी चाहिए लाइक और शेयर में किसी भी प्रकार की। Khusro was the son of which Mughal emperor? Khusro किस मुगल बादशाह का बेटा था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, बहादुर शाह प्रथम। और ये रहा मेरे प्यारे बच्चों, क्या क्या है ये? ये रहा बच्चों खुसरो किस मुगल बादशाह का पुत्र था, और ये है बच्चों जहांगीर, बिल्कुल सही। कुलविंदर ने भी, भी उत्तर दिया है, बिल्कुल सही है। और जहांगीर का बेटा था बच्चों, जहांगीर का बेटा खुर्रम भी था, खुसरो भी था। ये बच्चों दो बेटे उनके ये प्रमुख रूप से थे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, निम्न में से कौन नूरजहां के गुट का सदस्य नहीं था? निम्न में से कौन नूरजहां के गुट का सदस्य नहीं था? नूरजहां ने बच्चों एक गुट बनाया था और उस गुट का सदस्य कौन नहीं था, हमें समझना पड़ेगा। और आ गई है रितु विश्वकर्मा की एंट्री हो चुकी है। रितु ने आते ही उत्तर दिया है बी। रितु का बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है बेटा रितु आपका। चलिए, निम्न में से कौन नूरजहां के गुट का सदस्य नहीं था बच्चों? देखिए जहांगीर, ग्यास बेग, आसफ खान, खुर्रम। चलिए।
आपका भी था बेटा दीपक, आपका भी था। मतलब क्या पूछ रहे हैं? लाइक तो बेटा, अच्छा वो उत्तर, उत्तर तो दिया था आपने। नमस्कार रितु बेटा, नमस्कार, बहुत बहुत गॉड ब्लेस यू बेटा, गॉड ब्लेस यू। निम्नलिखित में से कौन नूर जहां के गुट का सदस्य नहीं था? जहांगीर, मिर्ज़ा गियास बेग, आसफ खान, खुर्रम। और ये रहा बच्चों उत्तर, ए उत्तर दिया है सुहानी ने, आर्य ने, मिस्टर सोन ने और रितु विश्वकर्मा ने ए दिया है, मनोज ने ए दिया है, दीपक ने ए दिया है, विधु ने ए दिया है, विधु ने ए दिया है। बहुत बढ़िया बच्चों, शानदार है बच्चों, बहुत बढ़िया। और ये है बच्चों, देखिए यहाँ पर जहांगीर नूर जहां के गुट का सदस्य नहीं था बच्चों जहांगीर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा बच्चों, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। जुनता गुट के सदस्य कौन कौन थे फिर, ये तो तुम सोच रहे होंगे, बता देंगे आगे क्योंकि इससे संबंधित क्वेश्चन आएगा तो, तो फिर तुम क्वेश्चन को पता नहीं चल जाएगा तुम्हें। चलिए आगे बताएंगे इसको। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। बाबर ने क्या बनवाया? जामा मस्जिद। हुमायूं ने दीन पनाह बनवाया और बच्चों अकबर ने जहांगीरी महल बनवाया। अकबर के मकबरे को पूर्ण करवाने का काम किसने किया? और बताइए बच्चों आप लोग जल्दी से, चलिए जल्दी जल्दी बताइए। और उत्तर आ गया सुहानी रंजन का सबसे पहले ए, प्रीतिपाल का, विधु शर्मा का ए, ओके ओके, दीपक शर्मा का वन टू थ्री फोर आया है, नीतू वर्मा का ए आया है, मनोज शर्मा का ए आया है, बहुत खूब बहुत खूब, रितु विश्वकर्मा का ए, दीपक का ए वन टू थ्री फोर, नीतू का ए, मनोज का ए, दीपक का और मिस्टर सोन का। बहुत बढ़िया बच्चों, ये ए ठीक है बिल्कुल। बाबर ने बच्चों जामा मस्जिद बनवाई, हुमायूं ने दीन पनाह नगर बसाया, अकबर ने जहांगीर महल बसाया और जहांगीर ने बच्चों अकबर के मकबरे को पूर्ण करवाने का कार्य किया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर बच्चों ये रहा, Govind Palace an excellent specimen of Hindu architecture is located at. बच्चों गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है स्थित है। गोविंद महल कहाँ स्थित है भाई, यहाँ पर बात ये करनी है, गोविंद महल कहाँ स्थित है?
गोविंद महल कहाँ स्थित है? जो वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है बच्चों, कहाँ स्थित है? दतिया में, खजुराहो में, ओरछा में, ग्वालियर में। कहाँ है भाई Govind palace? An excellent specimen of Hindu architecture is located at Datia, Khajuraho, Orchha, Gwalior. Govind Mahal मेरे प्यारे बच्चों, गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है, दतिया में, खजुराहो में, ओरछा में, ग्वालियर में गोविंद महल। और उत्तर दे रहे हैं मिस्टर सोन, रितु विश्वकर्मा, जल्दी बताइए। नीतू वर्मा दतिया, बिल्कुल सही बेटा, रितु विश्वकर्मा दतिया, मिस्टर सोन, नीतू विशु और मनोज विधु, मिस्टर सोन का तो पहले वाला है, तो दतिया बिल्कुल ठीक उत्तर है बच्चों, गोविंद महल वहीं पर है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, चलिए जल्दी से। Who among the following shifted the capital of the empire from Agra to Delhi? बच्चों निम्नलिखित में से किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया था? आगरा से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया था बच्चों, किसने साम्राज्य की राजधानी को? प्रीतिपाल का ये आया है, उत्तर भी आ गया प्रीतिपाल का, सुषमा का ये आया है, विधु का सी आया है, कुलविंदर का ये आया है। आगरा से दिल्ली कह रहा हूं बच्चों, थोड़ा सोच समझ के उत्तर देना पड़ेगा आपको, सोच समझ के उत्तर देना पड़ेगा। सुषमा का सी आया, रितु का सी आया है, सुषमा का सी है, रितु का सी है, मिस्टर सोन का सी है। बच्चों इसमें थोड़ा सा, थोड़ी सी बातों को समझना पड़ेगा। नीतू वर्मा का ये है, चलिए आर्यन का शाहजहां है, चलिए देख लेते हैं एक बार किसका क्या है। चलिए बच्चों बता देते हैं आपको पूरी बात। बच्चों एक्चुअली में शाहजहां ने एक नया नगर बताया, बसाया था बच्चों, जिसका नाम है शाहजहानाबाद। क्या नाम है? शाहजहानाबाद बच्चों। और जो शाहजहानाबाद है बच्चों वो दिल्ली में ही है, चांदनी चौक वाला एरिया शाहजहानाबाद कहलाता था बच्चों, वो बसाया था। और बच्चों किला बनाया गया था और शाहजहानाबाद कहते हैं चारों तरफ से दीवार से घिरा हुआ नगर था, इसको वॉल्ड सिटी बोला जाता था बच्चों। वॉल्ड सिटी यानी चारों तरफ दीवार से घिरा हुआ सिटी बच्चों, चारों तरफ दीवार से घिरा हुआ सिटी इसको कहा जाता है वॉल्ड सिटी, चार दीवारी से घिरा हुआ नगर बच्चों, चार दीवारी से घिरा हुआ नगर बच्चों इसको कहा जाता था, वॉल्ड सिटी के नाम से जाना जाता था बच्चों।
कई गेट थे बच्चों इसमें से, आज भी वे गेट हैं। जैसे आपने सुना होगा बच्चों, Ajmeri gate, Kashmiri gate, Lahori gate, Lahori gate, Delhi gate, सुने हैं कि नहीं सुने हैं? अरे सुने हैं कि नहीं सुने हैं? चलिए तो फिर तो बच्चों ऐसे जहां अकबर ने, जहांगीर ने, जहांगीर ने बच्चों सॉरी शाहजहां ने बच्चों ये राजधानी बनवाई थी आगरा से दिल्ली शाहजहानाबाद नामक नगर बसा करके। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर बच्चों तुरंत तुरंत रखेंगे। जानकारी बच्चों हम दे रहे हैं, वोल्ड सिटी के नाम से इसे जाना जाता था और आप इसको समझ लीजिए। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आ गया है, ये रहा बच्चों। ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी भाई? और मिस्टर सोन ने कुछ सिंबल भेजा है लेकिन दिख नहीं रहा है। और बच्चों लाइक रुक गए पूरे तरीके से, सुना है? वेरी गुड बेटा। चलिए जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते रहिए, चेक कर लीजिए बच्चों एक बार फोन को, जिस जिस बच्चे ने लाइक नहीं किया है वो ठोक दे लाइक जल्दी से। और ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ बच्चों क्या थी? यहाँ पर यह महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके सामने, झगड़े की जड़ क्या थी? ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़। काबुल कंधार, विधु शर्मा का बी आया है इसी बीच में उत्तर, सुषमा सिंह का बी आया है, मनोज शर्मा का बी आया है, भाई बहुत खूब बहुत खूब। आर्यन राज का कंधार आया है, मनोज शर्मा का बी आया है। चलिए बच्चों नीतू का बी आया है, मिस्टर सोन का बी आया है, भाई वाह, उत्तर तो बहुत बढ़िया शानदार तरीके से दे रहे हैं बच्चे। और रितु विश्वकर्मा का गांधार आया है, बहुत बढ़िया बच्चों बहुत बढ़िया। और कंधार या गंधार बात तो एक ही है। और प्रीतिपाल का भी आया है, सर दिल्ली गए थे घूमने। कौन बेटा? अच्छा आप गए थे, ओके ओके। सुषमा, सुषमा तो है बिहार से शायद, है ना सुषमा बेटा? हाँ। ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? काबुल, कंधार और बच्चों कुंदूज और गजनी। कंधार बच्चों मुख्य झगड़े की जड़ थी ईरान के शाह के बीच में और इनके बीच में मुख्य झगड़े की जड़ कह सकते हैं आप इसको। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आएगा बच्चों, कंधार। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, कंधार के निकल जाने से मुगल साम्राज्य को एक बड़ा धक्का पहुंचा।
देख लीजिए बच्चों एक बार इस बात को थोड़ा सा, कंधार के निकल जाने के बाद मुगलों को बड़ा धक्का पहुंचा बच्चों। प्राकृतिक संसाधनों के दृष्टिकोण से, मध्यवर्ती राज्य क्षेत्र के दृष्टिकोण से, संचार व्यवस्था के दृष्टिकोण से, सामरिक महत्व के दृष्टिकोण से, भाई वाह क्या बात है। The loss of Kandahar was a big blow of the Mughal empire from the view of point. View of point. चलिए बच्चों देख लेते हैं कौन कौन है। मोहम्मद हमाद आए हैं, स्वागत है बेटा आपका बहुत बहुत मोहम्मद। और बेटा लाइक कर देना और शेयर कर देना सेशन को मोहम्मद बेटा। चलिए विधु शर्मा का डी आ गया है भाई उत्तर, सामरिक महत्व के केंद्र के दृष्टिकोण से बता रही है, स्ट्रेटजिक जो स्ट्रॉन्ग होल्ड था बच्चों उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। नीतू वर्मा का भी डी इसी बीच बीच में आया है, सुषमा का डी आया है, रितु विश्वकर्मा का डी आया है और मनोज शर्मा का डी आया है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आर्यन आर्यन राज भी डी बता रहे हैं, आर्यन राज भी डी बता रहे हैं, आर्यन राज भी डी बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। चलिए बच्चों उत्तर प्रीतिपाल ने भी डी, और डी ही सही उत्तर है, डी ही सही उत्तर है बच्चों, D is the right answer, D बिल्कुल ठीक उत्तर है। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन हम आप आपकी स्क्रीन के ऊपर रखने जा रहे हैं और सामरिक महत्व के दृष्टिकोण से बेहद महत्वपूर्ण था बच्चों। शाहजहां के बल्ख अभियान का उद्देश्य क्या था? शाहजहां के बल्ख अभियान का उद्देश्य क्या था? काबुल की सीमा से सटे बल्ख और बदख्शां में एक मित्र शासक को लाना, मुगलों की मातृभूमि समरकंद और फरगना को जीतना, मुगल सीमा को वैज्ञानिक पद्धति आम दरिया पर निर्धारित करना, मुगल साम्राज्य का विस्तार उपमहाद्वीप से आगे तक करना। आमू दरिया नहीं, आमू दसिब बच्चों, यहां पर दरिया। चलिए जल्दी से बताइए आप इसका उत्तर। विधु ने दिया, उत्तर आ भी गया। चलिए और देखते हैं बच्चों ये क्या उत्तर दिया है। विधु ने दिया है, मनोज ने ये दिया है और इसका उत्तर देना पड़ेगा बच्चों, जल्दी जल्दी दे दो आप लोग भी। देखिए बच्चों, और बिल्कुल सही है विधु का उत्तर। नीतू वर्मा का डी है, सुषमा का ए है, रितु का ए है, मनोज शर्मा का ए है, ए उत्तर सही है, सोन का ए है। काबुल की सीमा से सटे बल्ख और बदख्शां में एक मित्र शासक को लाना ही उनका उद्देश्य था। बनारस एवं इलाहाबाद की तीर्थ यात्रा की समाप्ति के लिए किसने मुगल बादशाह के सामने बनारस के पंडितों का नेतृत्व किया बच्चों?
बल्क अभियान, आर्यन राज बेटा बल्क अभियान किया था शाहजहां ने, ठीक है। और क्वेश्चन एक बार समाप्त हो जाने दो, हम बता देंगे बेटा बल्क अभियान के बारे में आपको डिटेल के साथ में, ठीक है। चलिए, इलाहाबाद, बनारस एवं इलाहाबाद के तीर्थ यात्रा की समाप्ति के लिए किसने मुगल बादशाह के सामने बनारस के पंडितों का नेतृत्व किया था? हरनाथ, जगन्नाथ, कविंद्राचार्य, हा कवि हरिराम। बहुत बढ़िया, उत्तर दीजिए सही। सभी नामों में से एक उत्तर का चुनाव आपको करना पड़ेगा। और नीतू वर्मा ने बी बताया है कि बी होगा, लेकिन ये कब हो गया? बनारस एवं इलाहाबाद के तीर्थ यात्रा की समाप्ति के लिए किसने मुगल बादशाह के सामने बनारस के पंडितों का नेतृत्व किया था? मनोज, सुषमा, रितु, विधु, चार उत्तर अब तक ठीक आए हैं हमारे सामने, सी उत्तर आए हैं चारों के। और कविंद्राचार्य ने बच्चों नेतृत्व किया था, यानी कि यही उत्तर बिल्कुल एकदम ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, कविंद्राचार्य ही बिल्कुल ठीक उत्तर है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, निम्नलिखित में से कौन शाहजहां के शासनकाल का राजकवि था? कविंद्राचार्य समझ में आ गया? निम्नलिखित में से कौन शाहजहां के शासनकाल का राजकवि था? कलीम, काशी, कुदसी, मुनीर। उत्तर दो। कलीम, काशी, कुदसी, कुनी, मुनीर। और विधु शर्मा का ए, रितु विश्वकर्मा। कलीम बता रही है बिल्कुल बेटा, शाहजहां के शासनकाल का राजकवि था। सुषमा ने ए बताया है और ए बिल्कुल ठीक उत्तर है बच्चों, कलीम बिल्कुल सही उत्तर है। शासनकाल का राजकवि था बच्चों ये कौन? कलीम। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आएगा। जल्दी जल्दी से बच्चों लाइक और शेयर ठोकते रहिए आप लोग। लाइक और शेयर रुक चुके हैं, जो बच्चे नए पहुंच रहे हैं क्लास में जल्दी जल्दी से लाइक करें बच्चों सेशन को। मुमताज महल का असली नाम क्या था? मुमताज महल का असली नाम क्या था? मुमताज महल के बारे में बताते हैं आपको बहुत सारी बातें, जल्दी से इसका उत्तर दो पहले, तब फिर बहुत रोचक बातें बताएंगे बच्चों आपको मुमताज महल के विषय में। मुमताज शाहजहां की पत्नी।
कुलविंदर कौर का ए आ गया है उत्तर, नहीं विधु का ए आ गया है, अरे बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कुलविंदर का ए, विधु का ए, मनोज का ए, बहुत बढ़िया। सारे बच्चे तो ठीक ही उत्तर दे रहे हैं भाई, गजब का प्रदर्शन कर रहे हो तुम लोग। रितु विश्वकर्मा ए, ठीक है बेटा। मिस्टर सोन ए, अर्जुमंद बानो बेगम बता रहे हैं बच्चे सारा नाम। क्या खूब बात, क्या खूब, क्या खूब भाई, क्या खूब। चलिए, the actual name of Mumtaz Mahal was, actual name Ravindra Singh आए हैं, स्वागत है रविंद्र बेटा आपका। और कई सारे बच्चे नए पहुंच रहे हैं क्लास में, जल्दी जल्दी से बच्चों एक सिरे से लाइक कर दीजिए, तुरंत तुरंत सेशन को चेक करके। चलिए अब मुमताज महल का असली नाम अर्जुमंद बानो बेगम, लाडली बेगम, मेहरुनिसा और रोशन आरा। अर्जुमंद बानो बेगम बच्चों उत्तर दे रहे हैं बच्चे सारे, और अर्जुमंद बानो बेगम बिल्कुल सही उत्तर है बच्चों, बिल्कुल सही उत्तर है। और बच्चों मुमताज महल की उपाधि बच्चों इन्हें शाहजहां ने ही दी थी। ध्यान दीजिए, मुमताज कहते बच्चों इन्हें शाहजहां से चौदह संतानें हुई बच्चों, मुमताज महल को चौदह संतान हुई बच्चों, और चौदहवीं संतान को जन्म देते हुए ही इनकी मृत्यु हो गई थी बच्चों। कहते हैं चौदह संतान में सात जीवित रहे और सात मर गए। पहले तो बच्चों ऐसे ही होता था, बहुत सारी संतानों में कुछ जीवित रहते थे, कुछ मर जाते थे। सात जीवित रहे, सात मर गए बच्चों। जो सात जीवित रहे बच्चों, उन सातों में से चार बेटे थे, चार सन थे बच्चों, sons and four three daughters थी बच्चों, ठीक है, तीन डॉटर थी बच्चों, ठीक है। सात तो मरी गए थे, चार जो बेटे थे वो दारा शिकोह, औरंगजेब, मुराद बख्श, शाह शुजा। और बच्चों जो तीन बेटियां थी वो थी जहां आरा, रोशन आरा, गोहन आरा। अब देखिए बच्चों यहां पर समझ लो बात को, रविंद्र सिंह Unacademy के कोर्स की बताओ सर, बता देता हूं बेटा Unacademy का कोर्स रविंद्र अभी बता देता हूं बेटा। तो बच्चों चार, और कहते हैं बच्चों ये मुमताज महल चौदहवीं संतान को जन्म देते हुए मर गई थी, मैंने आपको बताया बार बार। अब बच्चों मर ही जाएगा कोई भी, इतने संतानें। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन सी संतान को जन्म देते वक्त मुमताज महल चल बसी भाई? ये भी एक बार क्वेश्चन पूछ लिया, बताओ ये क्वेश्चन है पूछने का, चौदहवीं संतान को जन्म देते हुए। समझे बात को? मिस्टर सोन बहुत ज्यादा हंस रहे हैं। चलिए बच्चों <laughs> और।
अगला क्वेश्चन बच्चों ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। Which one of the following is not correctly matched. बच्चों निम्न में से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? लेकिन बच्चों पहले हम रविंद्र जी को एक बार हम कोर्स के बारे में बता देते हैं। रविंद्र बेटा कोर्स आपको IAS का लेना है या pcs का लेना है ये बताओ पहले। कोर्स आपको IAS का लेना है या फिर बेटा pcs का लेना है, आप ये बताओ मुझे। चलिए जल्दी से। रितु विश्वकर्मा सर ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, एक आध बार पूछ लेता है कोई कोई, बावला हो जाता है एग्जामिनर भी कभी कभी। ऐसे क्वेश्चंस को रामलाल बहुत अच्छे से याद करता है बच्चों। रामलाल ऐसे प्रश्नों पर बहुत ध्यान केंद्रित करता है, बहुत अधिक ध्यान लगाता है रामलाल, याद रहते हैं उसे। अकबर ने सलीम को कितने दिनों के लिए बाथरूम में बंद कर दिया था, ऐसे ऐसे क्वेश्चन, ऊट पटांग चीजें बहुत पढ़ता है रामलाल। चलिए एक मोहल्ला बन गया होगा, बिल्कुल लाल किले में रहते थे सब, किला था उनका बेटा। चलिए जल्दी से, चलिए डी उत्तर आ गया है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। Vidhu D, Sushma D, Neetu Verma D, mister Son D, Pritipal D, Ritu Vishwakarma D, Ritu Vishwakarma, okay okay. चलिए बच्चों जल्दी जल्दी से बच्चों आप लाइक और शेयर कर दीजिए। रामलाली का नाम नहीं लेना है, रामलाल का नाम लेना है सिर्फ। रामलाल कैसा है? रामलाल अच्छा है सुषमा बेटा, मस्त है, अभी घर पे है, घर वाले दिल्ली आने नहीं दे रहे रामलाल को, पकड़े हुए हैं सब। तो बच्चों यहाँ पर थोड़ी सी बात समझनी है। अकबर का मकबरा सिकंदरा में, जहांगीर का मकबरा शाहदरा में, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में, शेख निजामुद्दीन औलिया का मकबरा अजमेर में। बच्चों इसको समझना है। अकबर का मकबरा, अकबर का मकबरा सिकंदरा, जहांगीर का मकबरा शाहदरा, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा यहाँ पे बच्चों इसको थोड़ा सा समझ लीजिए आप लोग। तो यहाँ पर डी बिल्कुल ठीक उत्तर है बच्चों, D is the right answer. Dhruv Aryavrat आए हैं, स्वागत है बेटा आपका ध्रुव आर्यव्रत, बहुत बहुत। चलिए बच्चों जो बच्चे लाइक नहीं कर पाए हैं, ध्रुव, रविंद्र और जो भी बच्चे बाद में आए हैं, जल्दी जल्दी से आप लोग सभी लाइक और शेयर कर दे सेशन को जल्दी जल्दी से। हिंदू तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय हमें देखने को मिलता है। हिंदू और ईरानी कला का सर्वप्रथम समन्वय हमें देखने को मिलता है। कुछ नहीं हुआ बेटा रितु, विधु का ही आया है उत्तर। चलिए जल्दी से समझिए। विधु का ए, रितु का ए, मनोज का ए, मिस्टर सोन का ए, सुषमा का ए और नीतू वर्मा का ए। ओके बेटा, चलिए जल्दी जल्दी से बच्चों। ए ताजमहल में सबसे पहले हिंदू और ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय देखने को मिलता है। सर्वप्रथम समन्वय देखने को बच्चों मिलता है। चलिए जल्दी से अगला क्वेश्चन बच्चों आएगा। निम्न में से किस मुगल बादशाह ने दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया? Unacademy ओपन नहीं हो रही थी। अच्छा बेटा, ये कैसे हुआ? चलिए जल्दी से देखिए बच्चों, निम्न में से किस मुगल बादशाह ने दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया? दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण, यहां पर फंसोगे तुम। दिल्ली की जामा मस्जिद के निर्माण में पक्का फंसोगे तुम, बता रहे हैं तुम लोगों को। और लो रितु, सोच के दो उत्तर बेटा। जामा मस्जिद का निर्माण, दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण भाई विधु सी, आर्यन जहांगीर, शाहजहां। लो भाई लो लो लो, सब फंस गए, सब फंस चुके हैं अब तक, कोई भी बाहर नहीं आ रहा है इससे। देखिए बच्चों, दिल्ली की जामा मस्जिद, तुक्का, दिल्ली की जामा मस्जिद में भाई तुक्का क्या है? रितु बेटा तुक्का इसमें नहीं लगना चाहिए था। चलिए, निम्न में से किस मुगल बादशाह ने दिल्ली की जामा मस्जिद, तो जामा मस्जिद का निर्माण बच्चों शाहजहां ने ही तो करवाया था। सी बिल्कुल ठीक उत्तर है। सुषमा सिंह, अंजलि मकरान।
अंजलि मरकान, ठीक है बेटा, ओके ओके, ए बिल्कुल ठीक है और सी वेरी गुड बच्चों। जल्दी जल्दी से जो बच्चे लेट आ रहे हैं जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते हुए जाए। ए नहीं है अंजलि बेटा, सी है उत्तर ठीक। देखिए अगला क्वेश्चन ये रहा बच्चों, एक बार सी ठीक उत्तर है बेटा। जामा मस्जिद का निर्माण तो भाई तुम्हें पता होना चाहिए। चलिए, अलाई दरवाजा दिल्ली, बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी, मोती मस्जिद आगरा और मोती मस्जिद दिल्ली। जल्दी उत्तर दीजिए। और निर्माता किस किसने करवाया? अलाई दरवाजा किसने बनवाया? बुलंद दरवाजा किसने बनवाया? मोती मस्जिद किसने बनवाई? मोती मस्जिद किसने बनवाई? मोती मस्जिद आगरा में, दिल्ली में। चलिए जल्दी से उत्तर रितु विश्वकर्मा का सी आया है पहले बार उत्तर निकल के। वेरी गुड बच्चों, चलिए आगे उत्तर दो आप लोग। सी उत्तर आया है विधु का भी, रितु के साथ साथ मनोज का भी सी आया है, रितु का भी सी आया है। बहुत खूब, बहुत खूब और बहुत शानदार। Mister Son C, Neetu Verma C और Aryan Raj C C C C, Sushma Singh C, Ritu Vishwakarma. Alai को खिलजी ने, रितु ने, बिल्कुल सही बेटा। और ये है सी सही उत्तर। अलाई दरवाजा बच्चों अलाउद्दीन खिलजी, बुलंद दरवाजा अकबर, मोती मॉस्क, मोती मस्जिद आगरा में और मोती मॉस्क औरंगजेब में दिल्ली में। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ? उत्तर दीजिए। उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ? जल्दी से उत्तर दो और जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर भी कर दो बच्चों सेशन को जिसने अभी तक नहीं किया है। उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ? शाहजहां, अकबर, जहांगीर, औरंगजेब। उत्तर देना पड़ेगा आप लोगों को जल्दी से। Sir your class timing. Neetu बेटा चार बजे यूट्यूब पर Mission Collector के तहत हम क्लास ले रहे हैं मॉडर्न history की, बहुत शानदार क्लास, ठीक है। छह बजे बेटा हमारा कोर्स है प्लस पर, और आठ बजे बेटा यूट्यूब पर फिर से क्लास है, और रात को दस बजे पोल पोल में खेल खेल में history स्पेशल क्लास है बेटा ये दस बजे रात को। रितु ने बताया है, thank you so much Ritu बेटा। और Aryan B, Anjali B, Manoj A, Preetipal Akbar, और अधिकांश बच्चे गड़बड़ कर रहे हैं।
रितु विश्वकर्मा ने बिल्कुल ठीक उत्तर दे दिया है, लेकिन सुषमा सिंह ने ठीक दिया है और बच्चों मनोज शर्मा ने ठीक दिया, विदु शर्मा ने ठीक दिया है, प्रीति बेटा शाहजहां होगा अकबर नहीं होगा, और मिस्टर सोन ने ठीक दिया है, ध्रुव आर्यव्रत ने ठीक दिया है। चलिए बच्चों, चलिए चलिए, बहुत शानदार बच्चों, लाइक और शेयर आप लोग कर दे, आपसे बस यही कहना है। जल्दी जल्दी से बच्चों, बहुत सारे बच्चे क्लास में हैं और सभी लोग फोन चेक करके लाइक और शेयर कर दे बच्चों, लाइक कर दे। Who among the following was given the title of Sahab Buland Iqbal? और कल भी बच्चों हम क्विज करवाएंगे, क्वेश्चंस करवाएंगे। आर्ट एंड कल्चर भी शुरू कर दिए हमने छह बजे शाम के टाइम, अभी तीन चार सेशन चलेंगे, ठीक है। और कल भी बच्चों आपको शामिल होना है क्लास में, यूट्यूब पर चार बजे क्विज और आठ बजे क्विज। चलिए जल्दी से, जल्दी याद हो जाता है क्विज के माध्यम से। ध्रुव आर्यव्रत ने यह उत्तर दे दिया है, साहब बुलंद इकबाल की उपाधि किसे शाहजहां ने दी थी बच्चों? किसे शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की का टाइटल दिया था बच्चों? जल्दी बताइए, उत्तर दीजिए। इनमें से किसे शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की पदवी दी थी? दारा शिकोह, सूजा, औरंगजेब, मुराद। किसे शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की पदवी दी थी? चलिए, Who among the following was given the title Shah Buland Iqbal by Shahjahan? और चलिए दारा शिकोह बच्चों, बिल्कुल सही उत्तर है। कोई बात नहीं बेटा सुषमा, कर देने दो। ए ठीक उत्तर है, बिल्कुल सही, सही है ये बिल्कुल। दारा शिकोह बच्चों बिल्कुल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर बच्चों ये रहा, Was the author of Sirr Akbar? Sirr Akbar के ऑथर कौन थे बच्चों? जल्दी बताइए आप लोग। Was the author of Sirr Akbar? Abul Fazal, Dara Shikoh, Mulla Shah Badakhshani, Shah Waliullah. कौन थे बच्चों? सिर्रे अकबर बच्चों, सिर्रे अकबर बावन उपनिषदों का बच्चों ये अनुवाद करवाया गया था और किसके द्वारा करवाया गया था ये बताना आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। सिर्रे अकबर, दारा शिकोह बच्चों, अबुल फजल, रितु बेटा, विधु बी है, नीतू ए है, मनोज ए है, ये गड़बड़ कर दिया मनोज शर्मा ने भी, मिस्टर सोन ने भी ए दिया, सुषमा ने भी ए दिया, ये सब पिटाई होगी सबकी, ऑनलाइन पिटाई होने वाली है। सुषमा सिंह का भी हो गया, मनोज शर्मा का भी हो गया। अच्छा पहले वाले का तो नहीं दिया था ये, ओके ओके बेटा, यहाँ पर बी सही उत्तर है रितु, ध्रुव आर्यव्रत का सी है। चलिए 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 चलिए।
और बच्चों ठोक दो लाइक जल्दी से, जल्दी ठोको लाइक। दारा शिकोह बिल्कुल सही, रितु विश्वकर्मा का भी आ गया, बिल्कुल सही, बिल्कुल बिल्कुल बेटा। बावन उपनिषदों का सिर्र अकबर के नाम से। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? हिंदू धर्म ग्रंथों का बच्चों जल्दी बताइए। कोई बात नहीं बेटा ध्रुव, चलिए जल्दी से करो तो फिर उत्तर। हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला मुस्लिम कौन था? अमीर खुसरो, दारा शिकोह, अमीर हसन, सूजा। और बच्चों दारा शिकोह ने हिंदू धर्म ग्रंथों का बच्चों अध्ययन किया था। दारा शिकोह यहाँ पर मिस्टर सोन का ठीक आया है, B is the right answer, Neetu का, रितु विश्वकर्मा का, सबका ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बच्चों, किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है बच्चों। दो प्रश्न और बने हैं, बचे हैं, पूरे कर देते हैं बच्चों हम। किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है बच्चों? जल्दी बताइए किसने कहा है? B A Smith, J N Sarkar, A L Srivastava, उपयुक्त में से कोई नहीं। स्वर्ण युग बच्चों देखिए यहाँ पर मुगल काल का स्वर्ण युग बच्चों किसे किसने कहा है? चलिए जल्दी से उत्तर दीजिए। और सी उत्तर आया है बिल्कुल ठीक है, एल श्रीवास्तव, सुषमा सिंह, रितु विश्वकर्मा, मनोज शर्मा, विधु शर्मा, ध्रुव आर्यव्रत का बी है, अच्छा वो पहले वाले का होगा। तो बच्चों यहाँ पर सी बिल्कुल ठीक उत्तर है, C is the right answer. अगला क्वेश्चन, शाहजहां को प्रसिद्ध हीरा कोहिनूर प्रस्तुत किया गया, औरंगजेब ने, मुराद ने, मीर जुमला ने, अबुल हसन कुतुब शाह ने, किसने किया? शाहजहां को बच्चों कोहिनूर हीरा किसने दिया था? जल्दी बताइए। कोई बात नहीं ध्रुव बेटा, कोई बात नहीं। चलिए जल्दी से, किसने दिया था? शाहजहां को प्रसिद्ध कोहिनूर प्रस्तुत किया गया, औरंगजेब, मुराद, मीर जुमला, अबुल हसन कुतुब शाह। और ये रहा बच्चों उत्तर, ध्रुव आर्यव्रत का सी, नीतू का सी, सुषमा का सी, रितु विश्वकर्मा का सी, मनोज शर्मा का सी, मीर जुमला बिल्कुल सही उत्तर है, मीर जुमला बच्चों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, और ये लास्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारा। निम्नलिखित में से कौन शाहजहां के शासन काल में अधिकांश समय तक दक्कन का गवर्नर रहा था? शाहजहां के शासनकाल में कौन अधिकांश समय तक दक्कन का गवर्नर रहा बच्चों?
दारा शिकोह, मुराद बख्श, शाह शुजा, औरंगजेब, कौन रहा था? जल्दी उत्तर दीजिए आप लोग। मीर जुमला कौन रहा था बच्चों? और शाहजहां के शासनकाल में अधिकांश समय तक दक्कन का गवर्नर रहा औरंगजेब बच्चों। D, Dhruv Aryavrat, Vidhu Sharma D, Sushma D, Ritu D, Manoj D, बिल्कुल सही बच्चों, डी ही सही उत्तर है। औरंगजेब यहाँ पर बहुत अधिक समय तक बच्चों रहा था दक्कन का गवर्नर। चलिए बच्चों, ये बच्चों मेरा डेली क्लास शेड्यूल है और आप लोग Subscription जरूर ले ले। Subscription <clears throat> लेने में बच्चों मैनेज गोल में जाना है आपको, ऐप डाउनलोड करके और गेट Subscription में जा करके बच्चों क्लिक करना है और ऑफर लेना है। एक साल का Subscription तिरसठ सौ रुपये में मिलेगा और दो साल का पिचहत्तर सौ साठ में बच्चों। और रात को दस बजे है पोल पोल में खेल खेल में history. और बच्चों दस परसेंट के डिस्काउंट के साथ MANJU10 आपको यदि आप यूज करेंगे बच्चों तो दस परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। चलिए बच्चों, thank you so much, आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much बच्चों, thank you so much, thanks to all बच्चों।